जिन लोगों को नाक से, मुंह से, मूत्र मार्ग से, गुदा मार्ग से खून बहता है, जिसे हम रक्त स्राव के नाम से जानते हैं, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज का पाउडर बना के रख लें। एक चम्मच पाउडर सुबह, एक चम्मच पाउडर शाम को गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल करें। खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से रक्त स्राव की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाती है। जिन लोगों के बार-बार चेहरे पे Pimples निकलते रहते हैं और बार-बार किसी चीज़ से फोड़ते रहते हैं, उनको कहना चाहूँगा कि आपके जो अंदर ग्लैंड्स हैं ना, उनके अंदर मवाद और गंदा खून जमा होने लग गया है। तो पंपकिन के बीज के अंदर ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके ग्लैंड्स को पूर्ण रूप से ताकतवर बना देगा और उसके अंदर मवाद और गंदा खून जमा नहीं होगा, जिसकी वजह से Pimples की समस्या दूर हो जाएगी। उसमें आप इसका इस्तेमाल दो तरह से कर सकते हैं, खाने और लगाने में। पहले खाने का तरीका समझा देता हूँ। खाने में इसके बीज का पाउडर बना ले। पाउडर को भी दो भागों में बांट ले, एक लगाने के लिए, एक खाने के लिए। आपने खाने के लिए जो लगा इस्तेमाल करा है, एक चम्मच सुबह शाम आप गुनगुने पानी के साथ इसका इस्तेमाल करें और खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करें। जो लगाने के लिए इस्तेमाल किया है उसको किसी बर्तन में डाल के थोड़ा सा गुलाब का जल डाल दे, जिसे हम गुलाब का अर्क भी बोलते हैं। अगर वो ना मिले तो कोई परेशान होने वाली बात नहीं, हल्का सा पानी डाल दे, हल्का सा गुनगुना पानी ही डालें, ताज़ा पानी मत डालें। डाल के पेस्ट बना ले और उस पेस्ट को Pimples वाली जगह के पे लगा के आधा घंटा छोड़ दे। आधा घंटा छोड़ने पे उसके बाद उसको ताज़े पानी से धो दे। ऐसा हफ्ते में तीन बार करें। लगाने के लिए तो हफ्ते में तीन बार करें और खाने के लिए सुबह शाम रोज़ाना इस्तेमाल करें। इससे बहुत जल्द आपके Pimples की समस्या दूर हो जाएगी और Pimples जब ठीक हो जाएंगे तो उसके जो दाग रह जाएंगे वो भी हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। जिन लोगों के यहाँ काले काले घेरे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट हो जाते हैं, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज का तेल निकलवा लें। उन तेलों की मालिश इस तरह अच्छे से करें। ऐसा करने से आपके ये काले निशान हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। लगातार इसका इस्तेमाल रोज़ाना बिना नागा किए नब्बे दिन करें और अपने आप को पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाएं। जो लोग मूत्र से संबंधित बीमारी से परेशान हैं, बार-बार उनको यूटीआई समस्या तंग करती है, या जो लोग गदूद की बीमारी से परेशान हैं जिनमें उनका प्रोस्टेट ग्लैंड्स बढ़ गया हुआ है, उससे वो परेशान है, बार-बार पेशाब करने जाना पड़ता है और पेशाब में जलन और रुकावट तंग करती है, तो ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि आप पंपकिन के बीज का पाउडर बना के रख लें। सुबह शाम मटके वाले पानी से, जिसे हम ठंडा पानी कहते हैं, उसके साथ इस्तेमाल करें और खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से आपको प्रोस्टेट जो ग्लैंड्स बढ़ा हुआ है उसमें भी फ़ायदा मिलेगा, UTI Infection की शिकायत रहती है उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। जो बच्चे बिस्तर गीला कर देते हैं, सोते हैं और रात को बिस्तर गीला कर देते हैं, पेशाब उनका निकल जाता है, उनको पता नहीं चलता, उनके माता-पिता को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज ला के पीस के पाउडर बना लें। एक चम्मच पाउडर सुबह, एक चम्मच पाउडर शाम को। अगर आपका बच्चा 12 साल से कम उम्र का है तो आधा चम्मच पाउडर सुबह, आधा चम्मच पाउडर शाम को। गाय का दूध उबाल लें, उसे नीचे उतार के हल्का गुनगुना रहने दें, उस दूध के साथ इस पाउडर को देना शुरू कर दें। और ऐसे बच्चों को शाम को 5 बजे के बाद पानी कम दें। पानी से जैसे जिन फलों में तरल पदार्थ ज़्यादा होता है, जैसे कि वाटरमेलन में ज़्यादा पानी होता है, या मान लीजिए खीरा ककड़ी में ज़्यादा पानी होता है, या मान लीजिए मौसमी अनानास में ज़्यादा पानी का अंश होता है, तो ऐसे फलों का इस्तेमाल शाम के समय मत करवाएं। इससे क्या होगा, जब आप पंपकिन के बीज देना शुरू करेंगे तो उनके पेशाब की थैली जिसे मसाने कहते हैं, उनको उनमें ताकत मिलेगी और वो बिस्तर गीला करना बंद कर देंगे और वो पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। जो लोग त्वचा पर खारिश की समस्या से परेशान है, पूरे शरीर में जगह-जगह खारिश तंग करती है, दाद की समस्या तंग करती है जिसे हम फंगल इन्फेक्शन के नाम से जानते हैं, या एक्जिमा की शिकायत तंग करती है, या सोराइसिस की बीमारी से परेशान है, उन लोगों को कहना चाहूँगा पंपकिन के बीज ला के उनका तेल निकलवा लें। वो तेल आपने आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को गाय के दूध के साथ लेना शुरू कर दें। और इनके तेल जो आपने निकलवाया ना, उस तेल को मालिश भी करें रात को सोते समय पूरे शरीर पे, या जिस जगह पे आपको खारिश ज़्यादा होती है, जिस सब जगह पे खारिश की समस्या से आप परेशान हैं, उस जगह मालिश करके सो जाए। इसका मतलब ये हो गया, इसके दूध में मिला के पीने में भी इसका तेल काम में आ गया और इसके तेल से मालिश करने में भी काम में आ गया, मतलब मालिश के भी काम और पीने के भी काम। ऐसा करने से बहुत जल्द आपके त्वचा से संबंधित विकार हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। जिन लोगों के बाल झड़ने लग गए हैं, समय से पहले बाल सफ़ेद होने लग गए हैं, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज का पाउडर बना लें और पंपकिन के बीज का तेल निकलवा लें। तेल की तो सिर पे मालिश करें हफ्ते में 3 बार, और इसके बीज को पाउडर को जो बना के रखा ना, 1 चम्मच सुबह शाम खाना शुरू कर दे। इसमें जिंक पाया जाता है, तांबा पाया जाता है और भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिससे बाल झड़ने की समस्या और बालों में सफ़ेदीपन की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। जो लोग हमेशा टेंशन से परेशान हैं, वो उनके पास जाके बात करो ना, अरे यार मेरे से बात मत कर, मुझे बहुत टेंशन है, तेरी बातों से मुझे टेंशन हो जाती है, या Depression में रहते हैं, या नींद नहीं आती है, कारण हो जाता है कि उनकी नसें सिकुड़ जाती है, उनके अंदर जो है पूरी तरह से जो रसायन होता है ना, जिसे हम केमिकल कहते हैं, वो इनबैलेंस हो जाता है, उनका संतुलन बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से वो हमेशा टेंशन की गोली खाते हैं, नींद की गोली खाते हैं और फिर भी उनको पूर्ण रूप से अच्छी नींद नहीं आती। उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज का तेल निकलवा के वो तेल आप आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को गाय के दूध के साथ लेना शुरू कर दें और वही तेल आप उसको तीन बूंद नाक में डाल के खींचे, तीन बूंद नाक में डाल के खींचे, ऐसा करें और उस तेल की सिर पे मालिश करें हफ्ते में तीन बार, तो बहुत जल्द आपकी नसों में ताकत मिलेगी, सिर में खुश्की दूर हो जाएगी और आपके रसायन जो केमिकल है दिमाग में पूरी संतुलित मात्रा में बनेंगे और आपको बहुत गहरी और अच्छी नींद आएगी। बहुत पुराने लोग इसका इस्तेमाल करते थे और पूर्ण रूप से अपने आप को स्वस्थ बना के रहते थे। तभी तो देखते थे ना कि उनको कभी भी नींद की गोली की या टेंशन की गोली की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। जो लोग दमे की बीमारी से परेशान हैं, ज़रा सा धूल मिट्टी में जाते हैं, धुएं में जाते हैं तो उनको एकदम सांस फूलने लग जाता है। मौसम बदलता है या जानवर के बाल नाक में आते हैं तो एकदम उनको सांस की बीमारी तंग करती है। कारण हो जाता है उनके फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं, श्वास नली कमज़ोर हो जाती है, उसमें सूजन, इन्फेक्शन और एलर्जी की शिकायत तंग करती है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसका पंपकिन के बीज का पाउडर बना के रख लें और पंपकिन के बीज का तेल निकलवा के रख लें। तेल नाक में नस्य क्रम के काम आ गया और माथा, गला, नाक और छाती, पसली, पीछे पीठ पे मालिश करने के काम आ जाएगा। और जो बीज है उसका आप सूप के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको इसके तेल की मालिश की विधि बता देता हूँ। इसके तेल की मालिश सोते समय अच्छे से मालिश करें, इस तरह से अच्छे से मालिश करके सो जाएं। और जो तेल है उसका नस्य क्रम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो सोने से पहले इस्तेमाल करें, मालिश से भी पहले इस्तेमाल करें। तीन बूंद नाक में डालें और खींचे, तीन बूंद नाक में डालें और खींचे। इससे क्या होगा, आपका श्वसन तंत्र, फेफड़े ताकतवर हो जाएंगे और आपकी Asthma से आपको छुटकारा मिलने में बहुत ज़्यादा आपकी ये मदद करेगा। ये तो हो गया इसका नस्य क्रम और मालिश के रूप में। अब इसका खाने में कैसे इस्तेमाल करना है, इसका पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम आप गाय के दूध के साथ लेना शुरू कर दें। उस गाय के दूध में चुटकी भर हल्दी डाल के इसके साथ इस्तेमाल करेंगे तो बहुत जल्द आपको दमे की बीमारी से छुटकारा मिलता चला जाएगा। जो लोग दिल की बीमारी से परेशान है, हमेशा दिल की धड़कन बढ़ी रहती है, कभी कम हो जाती है, एकदम सांस लेने में परेशानी होती है, छाती में दर्द तंग करता है, ज़रा सा काम करते हैं तो छाती का दर्द बढ़ जाता है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज लाके आप उनको पीस के पाउडर बना लें। आप उस पाउडर को एक चम्मच सुबह शाम एक कप पानी में छः चम्मच अर्जुनारिष्ट डालें और उस पानी के साथ लेना शुरू कर दें। जिन लोगों को अर्जुनारिष्ट नहीं मिले तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसका इस्तेमाल दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। इनके बीजों का पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम आप गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद लेना शुरू कर दें तो ये आपकी दिल की नसों को, दिल की मांसपेशियों को ताकतवर बना के रखेगा, उनमें नसों में खून दौरा अच्छे से रखेगा, उनके अंदर जमने नहीं देगा खून को और किसी तरह से ब्लॉकेज नहीं होने देगा और आपको पूर्ण रूप से स्वस्थ बना के रखेगा। जिन लोगों के आमाशय में या आहार नली में या छोटी आंत में या बड़ी आंत में अल्सर की शिकायत है, सूजन की शिकायत है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप पेठे के बीजों को, जिसे पंपकिन के बीज कहते हैं, उनको पीस के पाउडर बना लें और एक चम्मच पाउडर सुबह, एक चम्मच पाउडर शाम को गाय के दूध के साथ लेना शुरू कर दें तो बहुत जल्द आपके आहार नली, आमाशय और आंतड़ियों की सूजन से, जख्म से आपको छुटकारा मिल जाएगा। जो लोग मधुमेह, जिसे शुगर व Diabetes के नाम से जाना जाता है, उससे परेशान है, शुगर से जो व्यक्ति परेशान होता है उसको अंदरूनी शरीर की अंदरूनी कमजोरी, बाहरी शरीर की कमजोरी दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जाती है और उनका जो शरीर का ओज है वो खत्म हो जाता है और शरीर में जो क्या होता है, धातुएं उनकी कम होने लग जाती है, जिससे क्या होता है शरीर कम उम्र का होता है मगर दिखता ज़्यादा उम्र का है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज ला के पीस के पाउडर बना लें और पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम खाना खाने से एक घंटा पहले गुनगुने पानी के साथ लेना शुरू कर दें तो इससे क्या होगा कि आपके अग्नाशय को ताकत देगा, आपके शरीर के मुताबिक इंसुलिन तैयार करेगा, जिससे आपके शुगर को कंट्रोल करने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर है, वो परेशान है, चश्मे का नंबर बढ़ता चला जा रहा है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज का पाउडर बना के सुबह शाम गाय के दूध के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद लेना शुरू कर दें। इससे आपके आंखों की रोशनी बढ़ेगी और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। क्योंकि आजकल ऑनलाइन सारा काम चल गया है, वायरस के इन्फेक्शन के कारण लैपटॉप पे, मोबाइल पे हम ज़्यादा समय बिताते हैं, जिससे हमारे आंखों की रोशनी कमज़ोर होती चली जाती है। तो ऐसे में इसका इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जिन लोगों की पाचन शक्ति कमज़ोर है, थोड़ा भी खाते हैं तो पेट एकदम गुब्बारे की तरह फूल जाता है, या मान लीजिए नहीं भी खाते तो उनको भूख नहीं लगती है, खाया पिया पचता नहीं है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा ये पाचन शक्ति को पूरी तरह से स्वस्थ बनाने में बहुत ज़्यादा कारगर है। इसका इस्तेमाल आप पाउडर बना के पंपकिन के बीजों का आधा चम्मच पाउडर सुबह, आधा चम्मच पाउडर शाम को खाना खाने के आधे घंटे बाद इस्तेमाल करेंगे तो जो भी आपने खाना खाया होगा वो पूर्ण रूप से पच जाएगा और आपकी पाचन शक्ति बढ़िया होती चली जाएगी और आप अपने आप को भी अच्छा महसूस करेंगे। जिन लोगों का ImmuneSystem कमज़ोर है, जिसे हम कहते हैं रोगों से लड़ने की क्षमता कम है, जिसके कारण वो तरह तरह के वायरस, बैक्टीरिया या फंगस के इन्फेक्शन से परेशान हो जाते हैं, या मान लीजिए तरह तरह की बीमारियों से परेशान रहते हैं। आज के टाइम में तो एक वायरस ने ही हम सबको तंग कर रखा है, और उसके कारण हम तरह तरह के काढ़े पीते हैं जिससे पेट में गर्मी की शिकायत हो जाती है और तरह तरह के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसका इस्तेमाल आप दो रूपों में कर सकते हैं। इनके बीज का, पंपकिन के बीज का तेल निकलवा के कर सकते हैं इस्तेमाल, और पंपकिन के बीज का पाउडर के रूप में कर सकते हैं। पहले इनके बीज का जो तेल निकलवा के आप कैसे इसका इस्तेमाल करें वो बता देता हूँ। एक गिलास गाय के दूध में चम्मच का चौथाई हिस्सा आप पीने में इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह शाम। इसी तरह इसका जो बीज का तेल है उसको नाक में तीन बूंद डाल के इस तरह खींचे, तीन बूंद इस नाक में डाल के इस तरह खींचे। ऐसा करने से आपको किसी भी तरह का वायरस, बैक्टीरिया या फंगस का संक्रमण नहीं हो पाएगा। आप पूर्ण रूप से अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे और किसी प्रकार का इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है, ना ही ये पाचन तंत्र को खराब करता है। अब इसके जो बीज का है, जो लोग कई बार तेल नहीं निकलवा सकते या तेल नहीं पीना पसंद करते तो उन लोगों को बीजों का इस्तेमाल बताए। तो इसके पंपकिन के बीज का पाउडर बना के रख ले, एक चम्मच सुबह शाम गाय के गुनगुने दूध के साथ लेना शुरू कर दे तो उससे क्या होगा, पूर्ण रूप से आपका जो है ImmuneSystem बढ़ जाएगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रणाली भी बढ़ जाएगी और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ भी हो जाएंगे और आपके शरीर पे किसी भी प्रकार का बैक्टीरिया, वायरस या फंगस का संक्रमण नहीं होगा। पाउडर अगर हम लेते हैं तो सुबह शाम आधा घंटा बाद खाना खाने के इस्तेमाल करें। जिन पुरुषों के अंदर सेक्सुअल कमजोरी बढ़ती चली जा रही है, अपनी साथी के साथ पूरे संपूर्ण रूप से संभोगी क्रिया को नहीं कर पाते हैं या उनका वीर्य संभोगी क्रिया के दौरान जल्दी स्खलन हो जाता है, तो उन लोग पुरुषों को कहना चाहूँगा कि आप इसका इस्तेमाल, इनके बीजों को तेल बनवा के इस्तेमाल करें और इसके तेल की मालिश लिंग पे अच्छे से करें सुबह शाम। और इसके तेल जो है आप एक गिलास गाय के दूध में इसमें पीने के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं बताया तो गाय का दूध गर्म करके रख लें, उसे नीचे उतार के जब हल्का गुनगुना रह जाए उसमें धागे वाली मिश्री का पाउडर मिला के और उसके अंदर चम्मच का चौथा हिस्सा या आधा चम्मच तेल को डाल के अच्छे से मिला के और उसको पी जाए। सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से ये आपको पुरुष जो शक्ति होती है उसको बढ़ा देगा, शीघ्र पतन और नामर्दी की जो समस्या है आपको उससे छुटकारा दिला देगा और आपको पूर्ण रूप से स्वस्थ करेगा, क्योंकि इसके अंदर ओमेगा थ्री भी पाया जाता है, फैटी एसिड जिसे कहते हैं, और इसके बाद इसके अंदर जिंक पाया जाता है जिससे हमारे हार्मोन्स पूरी संतुलित मात्रा में बने रहते हैं और शीघ्र पतन और नामर्दी की समस्या दूर होती चली जाती है। जिन लोगों का तंत्रिका तंत्र कमज़ोर है, जिसे नर्वस सिस्टम कमज़ोर कहते हैं, चलते फिरते लड़खड़ाते हैं या कंपन महसूस करते हैं या मिर्गी के दौरे तंग करते हैं, जगह जगह पे दौरे पड़ जाते हैं मिर्गी के, जिसे हम कहते हैं एपिलेप्सी या हिस्टीरिया के दौरे, जिसे हम योसा अपस्मार के नाम से जानते हैं, वो हमारी नस जो हमारी तंत्रिका तंत्र है उसमें कमज़ोरी या उनमें गांठ या किसी प्रकार की हमारी समस्या उत्पन्न हो जाने के कारण होती है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इनके पंपकिन के बीजों का तेल निकलवा के आप रख लें और गाय के गुनगुने दूध के साथ पीने में और नस्य कर्म के रूप में इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। नस्य कर्म में इसके तेल को तीन बूंद डाल के इस तरह खींचे, तीन बूंद डाल के इस तरह खींचे। इसी तरह इस तेल की मालिश भी सिर पे पीछे करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। और इसके पीने में कैसे इस्तेमाल करते हैं, एक गिलास गाय के दूध में चम्मच का चौथा हिस्सा या चम्मच का आधा हिस्सा मिला के और स्वाद अनुसार उसमें मिश्री का या शहद का इस्तेमाल करके, दोनों में से कोई एक चीज़ का इस्तेमाल करके हम लाभ उठा सकते हैं और अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। पंपकिन के बीजों के मैंने आपको इतने सारे फ़ायदे बताए, तो इसके कुछ नुकसान हैं वो भी बता देता हूँ, क्योंकि कहते हैं ना कि हर चीज़ की अति नुकसान कहते हैं, इसीलिए इसकी ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल मत करें। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो ये ज़्यादा कुछ नहीं कि एक दो दस्त इससे आपको तंग कर सकते हैं और आपका पाचन तंत्र आपका डगमगा सकता है। इसीलिए आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा मात्रा में मत करें, जितने मात्रा में बताया गया उतनी मात्रा में इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।